freezer body की हत्या, चाल कैली dookhran बलात्कार और हत्या के लिए जेल। एक चाचा को एक गहरी freezer में उसके शरीर को डालने से पहले उसकी भतीजी के गले को अपहरण, बलात्कार और गले लगाने के लिए जेल में जमानत दी गई है। mujahid arshid 33 को celine dookhran 20 की हत्या का दोषी पाया गया और दूसरी महिला की हत्या का प्रयास किया गया। arshid, जो जेल में कम से कम 40 साल की सेवा करेंगे, ने दक्षिण पश्चिम लंदन के किंग्स्टन में एक घर ले जाने से पहले जुलाई में महिलाओं को छीन लिया। उनके सह आरोपी विंसेंट तप्पू 28 अपहरण के आरोपों को मंजूरी दे दी गई थी। दोनों प्रतिवादियों को एक अपहरण के दौरान कथित रूप से एक चीज का उपयोग करने के इरादे से एक बंदूक का कब्जा करने की मंजूरी मिली, जो एक नौ जुलाई 2017 को हुई थी। arshid को 2008 और 2010 के बीच दूसरी महिला के खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोपों के लिए दोषी ठहराया गया है। सुश्री dookhran के परिवार के सदस्यों ने हाँ चिल्लाया जब फैसला सुनाया गया। arshid ने चिल्लाते हुए कहा कि जीवित शिकार ने उन सभी को मार डाला, जबकि श्री तप्पू ने आंसुओं में जूरी को धन्यवाद दिया। जीवित पीड़ित ने arshid के सामने गवाह बॉक्स ले लिया और स्वयं के शिकार के प्रभाव का बयान पढ़ लिया। उसने कहा, फ्लैशबैक और बुरे सपने मुझे आगे बढ़ने से रोकते हैं और हमले से शारीरिक जख्म celine और मैं किसके माध्यम से चला गया का एक सतत अनुस्मारक है। एम्स dookhran की माईमान से एक बयान पढ़ा गया, जिसमें उसने अपनी बेटी को शुद्ध बुराई के शिकार पीड़ित कहा और कहा कि उसकी मौत के संदर्भ में आ रही एक आजीवन काम होने की संभावना है। बयान में कहा, वह हमेशा अंधेरे में रहेगी जो हमारे चारों ओर से है। ओल्ड बेली में मुकदमे के दौरान arshid ने जूरी को बताया कि शुद्ध संयोग था। उन्होंने एम्स dookhran की हत्या के कुछ हफ्ते पहले तापमान पर मानव शरीर मृत्यु को फ्रीज करने पर एक इंटरनेट खोज की थी। अदालत ने सुना है कि उनकी कुछ इंटरनेट खोजों ने कुख्यात serial killer John George Haigh के बारे में जानकारी निकाली, जिसे एक नौ चार नौ में कई हत्याओं में दोषी ठहराया गया था, जहां उन्होंने एसिड का इस्तेमाल करने वाले निकायों का निपटान किया था। श्री arshid ने खोज को ले जाने में स्वीकार किया, लेकिन कहा कि वह इसलिए क्योंकि वे नालियों को अवरोधित करने के लिए एसिड आधारित उत्पाद का निर्माण और बिक्री शुरू करना चाहते थे। उन्होंने कहा कि वह आई गो गया उत्पाद को कॉल करने जा रहा था। हत्यारे के नाम पर एक श्लोक का उपयोग करके उन्होंने मजेदार के रूप में वर्णित किया। अभियोजक क्रिस्पिन एलिट क्यूसी ने कहा कि arshid अपनी भतीजी miss dookhran से ग्रस्त थे, जिन्होंने बैंक में काम किया था। श्री ह्यूलेट ने कहा कि उन्होंने एक साजिश में दोनों महिलाओं को अपहरण और मारने की योजना बनाते हुए बिताए थे, जो कि विचित्र रूप से भयानक था। अदालत ने सुना कि सुश्री dookhran के परिवार में वह एक रिश्ते के बारे में दुख है और वह घर छोड़ने के बाद श्री arshid के कब्जे वाले संपत्ति पर रह रहे थे। हत्या के पहले शाम वहां एक परिवार की बैठक हुई थी जिसमें श्री arshid ने भाग लिया था, जिसके दौरान सुश्री dookhran और उनके प्रेमी को उनके सहयोग को खत्म करने के लिए दबाव डाला गया था। किंगस्टन में खाली छह बेडरूम वाले घर में arshid ने बाथरूम में miss dookhran के गले को तोड़ने से पहले दोनों महिलाओं को बलात्कार किया। उसने अधिकारियों को बताया, उन्होंने कहा, अब आपको दस मिनट बिताने हैं और आपका शरीर बंद हो जाएगा। मैं मरने की कोशिश कर रहा था। वह मर गया था जब वह कैली के शरीर पर हमला करता था और फिर उसने मुझे विचलित कर दिया कि मैं मर गया था। वह ऐसे मनोवैज्ञानिक है। मैं बैठ गया और उसने कहा, आपको इतनी ऊर्जा कैसे मिली? मैं रक्त में सिर से पैर तक कवर किया गया था, मैं इसमें तैर रहा था। मैंने उन चीजों को सुनना शुरू कर दिया। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, हम एक साथ भाग सकते हैं, हम एक साथ खुश रह सकते हैं, हम एक परिवार बना सकते हैं। उन्होंने कहा, मैं तुम्हारे लिए काफी अच्छा नहीं हूँ, देखो और मैंने क्या किया। उसने अदालत से कहा, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं अपने जीवन के लिए डर रहा था। मैंने सोचा, अगर हम जीवित हो जाते हैं तो वह इससे दूर नहीं हो सकता।